Hello friends, मैं हूं Rajan और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Tailoring Guruji. आज के इस video में मैं आप सभी लोगों के रिक्वेस्ट को पूरा करने वाला हूं। shoulder ke bare में सटीक फार्मूला दूंगा, किस गले में कितना shoulder रखना चाहिए, कैसे आप पहचानोगे, कैसा फार्मूला निकालोगे, हर एक चीज़ बहुत ही बारीकी से समझाने वाला हूं। जो जल्दबाजी में है वो इस video को यहीं स्किप करके जा सकते हैं। जिनको सीखना है video को पूरा अंत तक देखिएगा। पसंद आए तो लाइक करना और video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये दो चार्ट मैंने बना रखे हैं, इसको बहुत ही बारीकी से समझाऊंगा। लेकिन सबसे पहले shoulder होता क्या है, जब हम कटिंग करते हैं और जब बॉडी नाप लेते हैं उसको समझते हैं। फ्रेंड्स, जब हम कपड़े की कटिंग कर रहे होते हैं तो ऊपर जो हम निशान लगाते हैं ना shoulder का, उस निशान को हमें कैसे लगाना है, shoulder की कटिंग हमें कितने इंच पर करनी है उसके लिए लगाना है। जैसे कि यहाँ पर मान के चलो हम एक सीधा निशान सबसे पहले लेंगे, ये सीधा निशान, और उसके बाद हम क्या करते हैं, shoulder का यहीं पर नाप लेते हैं। तो बॉडी नाप में जो shoulder आया उससे कुछ कम करते हैं, कभी ज़्यादा करते हैं, क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, हर एक चीज़ आज इस video में बताऊंगा। जैसे अभी हम एक निशान लगा रहे हैं साढ़े पाँच इंच का, मान के चलो ये साढ़े पाँच इंच का shoulder का हमने निशान लगाया, लेकिन बॉडी नाप पे shoulder क्या होता है, तेरह इंच, चौदह इंच, पंद्रह इंच, लेकिन हम साढ़े पाँच का निशान लगाते हैं। तो ये सूत्र क्या होता है, इसको समझोगे कैसे। ये एक डमी है हमारे पास, इसका body measurement जैसे हम लेते हैं, shoulder को नापते हैं तो इसका shoulder आ रहा है चौदह इंच का, ठीक है, क्लियर है, चौदह इंच इसमें shoulder आ रहा है। ऐसे ही आप भी body measurement लेते हैं, shoulder को नापते हैं, लेकिन जितना shoulder आया उतना तो shoulder नहीं काटते हम, क्योंकि गला हमें डीप करना होता है या कॉलर वाला बनाना है या boat neck बनाना है, तो कैसे करेंगे वो मैं चलिए अभी आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ। आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों को कहना चाहूँगा, जो लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं, हमारा एक ब्लाउज का चैनल है Dileep tailors and boutique, हमारा मेन चैनल, उसको भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। ढेर सारे ब्लाउज की जानकारी आप लोगों को वहाँ पर जरूर मिलेगी। तो मैंने बताया कि बॉडी नाप में shoulder क्या होता है, ठीक है, अभी हमने नापा चौदह इंच आया। अब उसी के हिसाब से ये एक चार्ट है जिसमें ऊपर सबसे पहला टाइटल क्या दिया गया है, सभी तरह की kurti के लिए ये shoulder का चार्ट है, ठीक है। बॉडी नाप कितना है, चौदह इंच, ये हमने चौदह इंच लिखा है। उसके बाद पीछे गले की गहराई कितनी है वो इसमें मेंशन किया गया है। जैसे पीछे गले की गहराई तीन इंच है या चार इंच है, पूरा चार्ट इंच में है, इस चीज़ को समझना, ठीक है। पीछे गले की गहराई चार इंच या पाँच इंच है, पीछे गले की गहराई पाँच इंच या छः इंच तक की है, या पीछे गले की गहराई आपको सात इंच रखनी है, आठ इंच रखनी है, नौ इंच रखनी है या दस इंच रखनी है। क्लियर है। दस इंच तक के kurti में गले तो बनते ही हैं अगर आपको बनाना है तो। वैसे नॉर्मल कितना चलता है, छः इंच, सात इंच, साढ़े छः इंच, इस तरीके से गले बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखना, ये जो चार्ट मैं कैसे बनाया हूँ, कैसे आप बना सकते हो, पूरा बताऊंगा इस video में। चौदह इंच अगर आपका बॉडी नाप में shoulder आता है और आपको पीछे का गला तीन से चार इंच ही डाउन करना है, ज़्यादा नहीं डाउन करना है, पीछे गला केवल तीन इंच चार इंच का है, तो आप shoulder कितना रखोगे, पौने सात इंच का। बिल्कुल क्लियर रखना है इस चीज़ को। अगर आपका बॉडी नाप में shoulder आया चौदह इंच का चार से पाँच इंच का आपको गले की गहराई रखना है पीछे गला, तो आप साढ़े छः इंच का shoulder रखोगे। आगे बढ़ने से पहले बहुत से लोगों के मन में ये बात आ रही होगी कि सर सिर्फ चौदह इंच के shoulder के लिए क्यों बता रहे हो, तेरह, पंद्रह, सोलह कुछ भी shoulder हो सकते हैं, तो उसके लिए क्यों नहीं, वो बताऊंगा मैं आगे। जैसे अभी देखते हैं चौदह इंच का shoulder है, आपको पीछे गला पाँच इंच छः इंच का रखना है, तो आप shoulder रखोगे छः इंच का। ये आमतौर पे कॉमन चलते हैं पाँच इंच छः इंच के गले। चौदह इंच का shoulder, सात इंच का गला, ये भी कॉमन है। मैं इसको स्टार मार्किंग कर देता हूँ, दोनों की काफ़ी ज़रूरत पड़ेगी आपको। ये पाँच इंच छः इंच वाला और उसके बाद ये सात इंच वाला, ये बहुत ही कॉमन गले हैं सूट में। तो सात इंच गला आपको रखना है पीछे का, तो पौने छः इंच का shoulder रखोगे, ठीक है। और उसके बाद जैसे पीछे का गला आपको आठ इंच रखना है तो साढ़े पाँच इंच का shoulder, नौ इंच रखना है तो सवा पाँच इंच का shoulder और दस इंच रखना है तो पाँच इंच का shoulder कटिंग होगा। ये वाला जो निशान है इसको ध्यान देना लास्ट में, shoulder की फिक्स कटिंग, और लास्ट में क्या लिखा है इन ब्रैकेट मार्जिन सहित। मार्जिन सहित कहने का मतलब यहाँ पर जो लिखा है वही आपको निशान लगाना है। कहाँ लगाना है? shoulder की कटिंग करते वक्त। जैसे कि यहाँ पर आप निशान लगाते हो तो वो निशान आपको लगाने के लिए किस कॉलम में बताया गया है, ये shoulder की फिक्स कटिंग वाले कॉलम में, ठीक है। ये वाला जो कॉलम है यहाँ पर जो हम shoulder का निशान लगाते हैं उसी के बारे में इसमें बताया गया है। तो किसी भी तरह का कंफ्यूजन किसी को नहीं होना चाहिए, इसलिए मैं इतना डिटेल एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अगर फिर भी किसी को कंफ्यूजन रह जाता है तो आप कमेंट कर सकते हो। आगे जब भी video बनाऊंगा तो आपके कमेंट को मैं ज़रूर ध्यान रखूँगा। तो इसका आप ले लीजिए एक स्क्रीनशॉट। और अब चलिए बात करते हैं कि ये जो फार्मूला है कैसे बना, कैसे आपको बनाना चाहिए, इन सब के बारे में। तो यहाँ पर आप video को रोक दीजिए दो मिनट के लिए, कॉपी पेन पकड़िए और ये फार्मूला मेरे साथ साथ बनाना सीखिए, ठीक है। shoulder निकालने का सटीक फार्मूला क्या है? अभी हमने लिया body measurement, आपने देखा कितना आया था, चौदह इंच। तो आप अपने कॉपी पे नोट करो चौदह इंच। चौदह को आपको कितने से भाग देना है, दो से भाग देना है, ठीक है। बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। चौदह को कितने से भाग दोगे, दो से। अगर आपका body measurement पंद्रह आया है तो पंद्रह को भाग दोगे दो से, ठीक है। जो भी body measurement में आपको shoulder मिला उसको दो से भाग देंगे और जितनी संख्या आई उसमें आपको क्या करना है, 0.25 माइनस करना है, ठीक है, जो संख्या आई उसमें। अब देखिए आपने जैसे ही 0.25 माइनस किया ना तो आपको सबसे पहला वाला कॉलम जो पीछे गले की गहराई तीन से चार इंच है उसका shoulder प्राप्त होगा। जैसे यहाँ पर कितना प्राप्त हुआ, छः दशमलव पचहत्तर, मतलब कि पौने सात इंच। बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कॉन्सेप्ट। एक बार फिर से बता रहा हूँ, जो भी आपका body measurement में प्राप्त shoulder है, जैसे कि हमें अभी कितना प्राप्त हुआ, चौदह इंच, ठीक है, ये चौदह इंच लिखते हैं। उसको क्या करेंगे, दो से भाग देंगे। अब भी चौदह को दो से भाग दिए तो कितना आया, सात इंच आ गया, ये सात इंच। अब सात में हम क्या करेंगे, 0.25 माइनस करेंगे तो माइनस ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, तो हमको कितना मिला, यहाँ पे मिलेगा पौने सात या सिक्स पॉइंट सेवन फाइव इंच। पूरा चार्ट इंच में है, ठीक है। तो ये आपको पहला कॉलम मिलता है। इसी तरीके से जैसे मान के चलो आपका body measurement आया है पंद्रह इंच का, पंद्रह इंच का आया, पंद्रह को भाग देंगे दो से, ठीक है। अब पंद्रह को दो से भाग दिए तो कितना आएगा, साढ़े सात। साढ़े सात में हम क्या करेंगे, point zero two five minus करेंगे, माफ़ कीजिएगा zero point two five minus करेंगे, और उसके बाद जो है ये हमको यहाँ पर मिलेगा seven point two five inch shoulder, ठीक है। ये आपका पंद्रह इंच चार्ट के लिए पहला कॉलम बनेगा। जैसे मान के चलो यहाँ पर तेरह इंच का shoulder है, आपने बॉडी नाप लिया, तेरह इंच आया, तो आप क्या करोगे, दो से भाग दोगे। अब दो से भाग देने पर इसमें कितना आएगा, साढ़े छः इंच, ठीक है। अब साढ़े छः इंच को हम ज़ीरो पॉइंट टू फाइव माइनस करते हैं तो यहाँ पे हमको कितना मिलेगा, six point two five inch. बिल्कुल क्लियर कॉन्सेप्ट होना चाहिए। जो आपका body measurement में shoulder आया उसको आपने दो से भाग दिया, दो से भाग देने के बाद आपने पॉइंट टू फाइव माइनस कर दिया, ठीक है। अब जो भी आपने पॉइंट टू फाइव माइनस किया जिस भी shoulder पे, वो आपका पहला कॉलम बनेगा। पहला कॉलम का मतलब कौन सा, पीछे गले की गहराई तीन से चार इंच और उसका जो shoulder आया वो यहाँ पे आएगा, ठीक है। पहले कॉलम में वो shoulder आपका भराएगा, बिल्कुल क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे ध्यान देना थोड़ा सा, आपको गला अब ज़्यादा डाउन करते जाना है, मतलब ज़्यादा डीप करते जाना है। तो जैसे आपको गला और डीप करना है, एक इंच डेढ़ इंच डीप करना है, जैसे चार इंच से पाँच इंच के बीच में आपको गला रखना है, तो आपका shoulder ज़ीरो पॉइंट टू फाइव वापस से कम हो जाएगा। कैसे कम हो जाएगा, अभी कितना है पौने सात, उसके बाद हो जाएगा ये साढ़े छः, ठीक है, साढ़े छः हो जाएगा। ये देखिए, उसके बाद जैसे आपको गला और ज़्यादा डीप करना है, पाँच से छः इंच कम करना है, तो यहाँ पर बस एक मेजर चेंज आएगा। यहाँ पे आपका जो shoulder है वो सीधा सीधा हाफ इंच कम हो जाएगा और ये छः इंच हो जाएगा, ठीक है। ये आपको सभी फॉर्मूलों में करना है, चाहे आप पंद्रह इंच के लिए बना रहे हो, सोलह इंच के लिए बना रहे हो, बारह इंच तेरह इंच shoulder के लिए बना रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको पाँच इंच छः इंच जब गला रखना है तो ये सीधा सीधा हाफ इंच कम होगा किससे, चार इंच और पाँच इंच वाले से, ठीक है। सात इंच की अगर बात करें, सात इंच का अगर आपको गला रखना है तो आप shoulder कितना रखें, पौने छः का, तो ये छः से फिर से कम हो गया कितना, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। तो ये इस तरीके से आप shoulder को कम करते आएंगे। लॉजिक क्या है, एक इंच गला बढ़ने पर पॉइंट टू फाइव इंच shoulder कम होगा। फिर से ध्यान देना, एक इंच अगर गला डीप किए तो पॉइंट टू फाइव इंच मतलब क्वार्टर इंच आपका shoulder कम होगा, और अगर दो इंच गला आप डिप कर रहे हैं तो हाफ इंच आपका shoulder कम होगा। ये बिल्कुल ध्यान रख लीजिए। इस तरीके से आप shoulder की परफेक्ट कटिंग कर सकते हैं, shoulder की परफेक्ट सेटिंग कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट फिटिंग की आपको इसमें गारंटी मिलेगी। आगे बढ़ने से पहले कहना चाहूँगा, जो लोग भी मेरे से सूट के पेपर कटिंग्स मंगाना चाहते हैं, अमेजोन पे भी आप ऑर्डर कर सकते हैं, Dileep tailor suit paper cutting search करके, या फिर डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहा है उस पर भी आप इंक्वायरी करके सूट के पेपर कटिंग्स ऑर्डर कर सकते हैं, जिसमें आपको हंड्रेड परसेंट फिटिंग की गारंटी मिलती है।
अब चलिए ये वाला जो दूसरा चार्ट है इसमें मैंने नीचे कुछ और लिख रखा है, उसको बताता हूँ। कॉलर का पैटर्न बनाने के लिए ध्यान देना, collar pattern और boat neck दो चीज़ के लिए विशेष रूप से बता रहा हूँ क्योंकि ये दोनों बहुत ट्रेंड में है आजकल। कॉलर ब्लाउज, माफ़ कीजिएगा, कॉलर सूट अगर आपको बनाना है तो बॉडी नाप में जो आपका shoulder आया, जैसे कि आया कितना, चौदह इंच, उसमें आप क्या करोगे, एक इंच जोड़ दोगे, ठीक है। चौदह में एक जोड़ दिए कितना हो गया, पंद्रह। अब पंद्रह को जोड़ के उसका आधा करना है तो उसका आधा कितना होगा, साढ़े सात। तो इसी तरीके से ये collar pattern का फॉर्मूला दिया गया है। जो भी आपका बॉडी नाप में shoulder आया है उसमें एक इंच जोड़ना है और उसको दो से भाग कर देना है। जो संख्या मिलेगी वही आपका फिक्स कटिंग होगा shoulder का, किसी भी तरह का collar pattern बनाने के लिए, ठीक है। Half collar, full stand collar, जो भी आप बनाना चाहते हैं। अब बात करते हैं boat neck की। आपको boat neck बनाना है, आपने body measurement लिया है तो body measurement में जो भी आपको shoulder मिला उसमें आपको केवल हाफ इंच माइनस करना है। जो भी आपको body measurement में shoulder मिला, जैसे कि अभी हमको कितना मिला, चौदह इंच, तो हाफ इंच माइनस करेंगे कितना होगा, साढ़े तेरह, ठीक है। अब जो आया, जैसे कि साढ़े तेरह आया, उसको आपको दो से भाग देना है, मतलब body measurement में जो shoulder हमको मिला उससे हाफ इंच माइनस करके दो से भाग देंगे। तो जैसे यहाँ पे चौदह मिला, हाफ इंच माइनस किए साढ़े तेरह हो गया, और साढ़े तेरह को दो से भाग दिए तो छः दशमलव सात पाँच इंच, मतलब कि पौने सात इंच का आपका boat neck में shoulder होगा। बहुत से लोगों के प्रश्न होते हैं कि सर गले का कैसे करें shoulder, तो हमें क्लियर समझ में आ गया। मैं जानता हूँ इस video को देखने के बाद बहुत से लोगों की shoulder से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व होगी और ये टॉप और टॉप video निकलने वाली है, मुझे मालूम है shoulder के लिए। तो फ्रेंड्स ध्यान देना, अगर आपको नॉर्मल नेक या डीप नेक बनाना है तो आप कॉलर, माफ़ कीजिएगा, गले की जो कटिंग है, गले की कटिंग को आप ढाई इंच पर करोगे किसी भी सूट पैटर्न में। अगर आपको डीप नेक या नॉर्मल नेक बनाना है तो आप ढाई इंच पर सूट के गले की कटिंग करोगे, ठीक है। जैसे कि छः इंच, सात इंच, पाँच इंच, इस तरह के आपके गले बनाने हैं तो आप क्या करोगे, ढाई इंच का गला लोगे सूट में। तो ये हम नोट डाउन करते हैं, डीप गला बनाने के लिए 2.50 इंच का हमें गला लेना है सूट पैटर्न्स में, ठीक है। अब डीप गला मतलब यहाँ पे ब्लाउज की तरह डीप गला नहीं होता। अगर आपको एकदम ज़्यादा हाई डीप बनाना है, जैसे कि 10 इंच, 9 इंच, इस तरह के बहुत ज़्यादा डीप गले बनाने हैं तो आप सवा दो इंच का लोगे, ठीक है। ये क्लियर रखना आप कॉन्सेप्ट, गलत नहीं होना चाहिए आपसे। नॉर्मल नेक जैसे कि नॉर्मल डीप बनाना है, पाँच इंच छः इंच को भी सूट में डीप गला बोला जाता है, पाँच इंच छः इंच सात इंच, तो आप ढाई इंच का गला लेना। और नौ इंच दस इंच इस तरह से बनाना है, आठ नौ दस इंच का, तो सवा दो का गला लेना। collar pattern बनाने के लिए यहाँ पर आपको गला लेना है ढाई इंच, ठीक है। चौड़ाई की मैं बात कर रहा हूँ, गला आपको ढाई इंच लेना है। बड़े साइज़ का आप बना रहे हैं तो इसको पौने तीन इंच लिया जा सकता है, ठीक है। बहुत ही बड़े साइज़ का बना रहे हो, पौने तीन इंच यहाँ पर collar pattern में गला लिया जा सकता है, 2.75 इंच। और उसके बाद बात करते हैं boat neck की। तो boat neck में आप गला किस तरीके से रखोगे, boat neck में गले की जो चौड़ाई है वो आपको रखना है पौने चार इंच नॉर्मल साइज़ों में, और बहुत बड़ी हेवी साइज़ बना रहे हैं तो चार इंच का गले की चौड़ाई आप रख सकते हो boat neck बनाने के लिए। और अगर यहीं पर बात करें गले की गहराई की, तो boat neck बनाने के लिए गले की जो गहराई आप रखोगे वो आप सीधा सीधा अगर गले को नापते हो तो साढ़े तीन इंच का रख सकते हो बोट नेक गले की गहराई को। तीन इंच में थोड़ा सा बंधा बंधा लगता है, साढ़े तीन में बहुत ही अच्छा लगेगा और चाहो तो चार इंच भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर video समझने में कोई भी दिक्कत आ रही है, video को आप दोबारा देख सकते हैं, बार-बार देख सकते हैं। ये नॉलेज इस तरह की आपको कहीं नहीं मिलेगी, बहुत ही अच्छी जानकारी है। आप इसका फ़ायदा उठाइए और इस चार्ट को आप खुद से बना के रखिए, हर एक shoulder के लिए बना करके रखिए, परफेक्ट फिटिंग आएगी, हंड्रेड परसेंट फिटिंग की गारंटी है। मैं मिलता हूं आपसे किसी नए video में। video पसंद आया हो तो आप लाइक जरूर करना, चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना है। तो बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।